मैं Logarithm से पहले यहां पर बात करूंगा एक्सपोनेंशियल, और इसको ज्यादा जनरलाइज कर लें कि एक्सपोनेंशियल फंक्शन। जैसे आप सभी को पता है, हमने मॉड्यूलस फंक्शन, हमने ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन, हमने फ्रैक्शनल पार्ट फंक्शन का जो है जिक्र किया था, वैसे ही एक एक्सपोनेंशियल फंक्शन, हालांकि इसका कुछ बेसिक्स मैं आपको बता चुका हूं। एक्सपोनेंशियल फंक्शन यानी एक तरह से कहीं ना कहीं हम लॉ ऑफ एक्सपोनेंट्स यानी एक्सपोनेंट्स की बात करने वाले हैं, लेकिन मैं इसको फंक्शन की फॉर्म में इसलिए कह रहा हूं कि भाई हमें कहीं ना कहीं ऐसे देखने को मिलेगा, y is equals to a power x, इसे मैं एक्सपोनेंशियल फंक्शन बोलूंगा। इसी के साथ मैं आपको यहां पर लॉ ऑफ एक्सपोनेंट से एक बार फिर रूबरू करा देता हूं। Law of exponents, law of exponents जो है वो आपको बहुत अच्छे से आते हैं, मैं उससे एक बार फिर आपको जैसा मैंने कहा रूबरू करवा रहा हूं। तो आप सभी को पता है, यदि कभी कोई कहे कि ए पावर जीरो, तो आप कहेंगे कि a power zero will be equals to one if yours a is a valid number. A zero नहीं होना चाहिए, ए नॉन रियल नहीं होना है, नॉन रियल तो हो सकता है, नॉन रियल की हमें बात नहीं करनी है, लेकिन ए जीरो नहीं होना चाहिए, zero to the power zero define नहीं है। ए पावर जीरो की वैल्यू कितनी, <clears throat> वन। फिर इसी तरह से यदि कोई आपसे कहे बच्चे कि ए पावर वन, तो आप कहेंगे a power one is equals to a. अब आपको क्या मजाक चल रहा है यार, ऐसे कोई बताता है कि a power zero is equals to one, a power one is equals to a? भैया नहीं बताते, इसलिए परेशानी होती है। मैं आपको यहाँ जिस सीक्वेंस में बताता हूँ ना, मैंने कहा ना थोड़ा सा अंदाज हटके है, स्वैग है मेरा अपना, तो वो जो स्वैग है उससे बहुत जबरदस्त फायदा होने वाला है। देखिएगा a power one is equals to a. फिर आपको एक और चीज पता है मेरे बच्चे क्या, कि यदि कहा जाए कि भैया a power x is equals to one upon a power minus x, आप कहेंगे बिल्कुल होता है, कोई दिक्कत नहीं। इसी तरह से आप ये भी कह सकते हैं कि भाई यहाँ पर a power minus x is equals to one upon a power x, ये भी आपको बहुत अच्छे से पता है कि ये भी होता है। इसके बाद बात करें मेरे बच्चे तो यहां पर आपको पता है कि a power x into a power y, ये भी आपको पता है कि ये होता है a power x plus y, होता है, बिल्कुल होता है। इसी तरह से बच्चे यदि मैं आपसे कहूं कि भाई आप हमें बताओ कि a power x upon a power y, तो आप कहेंगे कि सर ये बन जाएगा a power x into a power minus y. जी हाँ, ये जो वन अपॉन ए पावर वाई है वो यहां से मुझे दिख रहा है कि ए पावर माइनस वाई बन जाएगा, और इन दोनों पर यदि मैं ये वाला रूल लगा दूंगा तो ये a power x minus y बन जाएगा। यानी सेम बेस पर यदि डिफरेंट पावर्स के टर्म्स मल्टीप्लाई किए जाते हैं तो पावर ऐड हो जाती है, चाहे वो पावर पॉजिटिव है चाहे नेगेटिव है, उससे फर्क नहीं पड़ता है, पावर ऐड हो जाती है। फिर इसी तरह से यहां पर अगला अगला आप सबको ये भी पता है कि भाई यदि a to the power x whole raise to power y, power raise to power will get multiplied. Yes, ये भी आपको पता है कि यहां पर a power x y बन जाता है और इसे हम a power y whole raise to power x भी लिख सकते हैं। एक ही बात है, है कि ना? जी हाँ, बिल्कुल सही। इसी तरह से बच्चा आप सबको ये भी पता है कि यदि कोई आपसे कहे कि भाई nth root of a, तो आप कहेंगे this is a to the power one upon n, लेकिन यहां पर n का नेचुरल नंबर होना जरूरी है। जी हाँ, n is a natural number even if greater than equals to two भी चलता है। ये आपको मैं पहले भी समझा चुका हूँ लॉ ऑफ एक्सपोनेंट में, हमारे फाउंडेशन मैथ्स में आपको बहुत अच्छे से बताया गया है। और ये भी बताया गया है कि देखो if a power मान लीजिए m is equals to b, तो आप क्या कह सकते हैं, a is equals to b to the power one upon m। ये भी आपको पता है। ये सारी चीजें हैं और इसमें कुछ और चीजें भी आएंगी तो वो हम बताएंगे, लेकिन ये बेसिक जो है ये आपको पता है। इस बेसिक लॉ ऑफ एक्सपोनेंट की जब मैं बात कर रहा हूं मेरे बच्चे, तो मैं यहीं से शुरू करने वाला हूं कि ये जो a power x है ये एक फंक्शन है, इसमें आप x की वैल्यू दे रहे हो, ये आपको करस्पॉन्डिंग y दे रहा है। ठीक, अब मैं आपसे बस इतनी सी जानकारी चाहूंगा कि क्या आप में से कोई है जो इसका ग्राफ मुझे बना देगा एक्स वाई प्लेन में, एक्स वाई एक्सिस के साथ इसका ग्राफ कोई बना के दे सकता है। चलिए आपके काम को थोड़ा सा आसान करते हैं। आपके काम को आसान कैसे करते हैं कि यदि मैं आपसे पूछ रहा हूं कि क्या कोई है भाई जो y is equals to two to the power x का स्केच बनाएगा, y is equals to two to the power x का स्केच, तुरंत शुरू हो जाओ, बहुत बहुत जरूरी है। देखिए मैंने कहा ना, जिस लहजे में जिस अंदाज में हम Logarithm पर आएंगे वो बहुत बहुत ज्यादा काम का है। तो यदि आप मेरे साथ चलेंगे तो आप Logarithm में कंफर्टेबल रहेंगे। अभी मैं Logarithm की बात ही नहीं कर रहा हूं, लेकिन जब हम Logarithm की बात करेंगे तब आपको लगेगा कि वाकई ये बहुत आसान है, ये बिना मतलब इसका फोबिया कैसे हो सकता है किसी को। चलिए जी, तो यहाँ पे y is equals to two power x, मैं आपसे चाह रहा हूं कि आप मुझे इसका स्केच बना के दें। आप में से काफी लोगों ने बना दिया होगा। अब कुछ लोग कह रहे हैं इसे स्केच कैसे बनाते हैं, तो भैया बहुत सिंपल सी बात है, स्केच बनाने के लिए तो कुछ नहीं करना होता है। बचपन में आपने ग्राफ पेपर पे बहुत सारे स्केच बनाए ऐसे, आपने लाइन प्लॉट की है, आपने क्या किया, y is equals to two x plus three किसी ने आपको दिया, आपने उसमें x की वैल्यू रखी, वन रखा, y निकाल लिया, जीरो रखा, y निकाल लिया, फाइव रखा, y निकाल लिया, माइनस वन रखा, y निकाल लिया। ऐसे आपने तीन चार x की वैल्यूज लेके करस्पॉन्डिंग y निकाला। आपके पास जैसे x वन पर y फाइव आया तो वन कॉमा फाइव आपका एक पॉइंट मिल गया, x axis पर वन, y axis पर फाइव ले लिया आप।
आपने x फाइव रखा, y की वैल्यू माइनस वन आ गई, तो आप x पर फाइव पॉजिटिव साइड में लेंगे, y पे माइनस वन यानी नेगेटिव साइड में लेंगे, एक और पॉइंट मिल गया। ऐसे इन जितने भी आपने हाँ डाटा लिए हैं, जितने भी आपने ऑब्जर्वेशंस लिए हैं, उन ऑब्जर्वेशन से हर ऑब्जर्वेशन से एक पॉइंट आपने ग्राफ पेपर पे मार्क किया होगा और सबको आप ज्वाइन कर देते थे। ऐसे ही करते थे बचपन में। आपने ये भी देखा होगा कि हाँ बचपन में आपने बनाई होगी, बतख बनाई होगी, या आपने हाँ क्या कहते हैं रैबिट खरगोश बनाया होगा आपने, रेड बनाया होगा आपने। जी हाँ, किस तरह से यदि याद आ रहा है तो कि आपको हाँ कोई मैगजीन है, मैगजीन है, कोई पेपर है, हाँ अखबार है, या आपके पास कोई बुक है बचपन में, तो आपने उसमें वन टू थ्री इन सारे पॉइंट्स को ज्वाइन कर करके पेंसिल से जो है आपने खरगोश बना दिया था। जी हाँ, रैबिट बना दिया था आपने। ऐसे ही उनसे पेंसिल से ज्वाइन करके आपने बर्ड बना दी थी, आपने बतख बना दी थी। जी हाँ, बहुत सारी चीज़ें आपने ऐसी लाइफ में की हैं। तो वैसे ही आप जैसे आप बचपन से करते आ रहे हैं, कुछ नया नहीं है, वैसे आप यहाँ भी ग्राफ बना दीजिए। कैसे बनाएंगे? देखिए बहुत ज़रूरी है ग्राफ बनाना मेरे बच्चे, बहुत सिंपल है, कुछ नहीं। ये हमारा एक्स एक्सिस है, ये हमारा ओरिजिन है, ये हमारा नेगेटिव एक्सिस है, ये हमारा पॉजिटिव एक्सिस है। आप सभी को जानते हैं, आप सब बहुत अच्छे से जानते हैं। ये है, यहाँ यदि मैं एक्स को जीरो लेता हूँ तो भैया अभी अभी हम बात कर चुके हैं ए पर जीरो वन यानी टू पर जीरो वन यानी एक्स जीरो पर वाई की वैल्यू आपको वन दिख रही है। एक पॉइंट तो मुझे ये दिख गया, एक्स जीरो वाई वन, जी हाँ जीरो कॉमा वन। आप चाहें तो इस पॉइंट को लिख सकते हैं, मैं चाह हाँ लिख देता हूँ, चलिए zero comma one, x zero y one. फिर मैंने अगली एक्स की वैल्यू ली मेरे बच्चे यहां पर वन, एक्स वन लेते हैं तो वाई का वैल्यू हाँ क्या मिलेगा, टू पावर वन, टू पावर वन यानी टू, यानी एक्स वन पर वाई वैल्यू टू मिल रही है। जी हाँ, ये एक और पॉइंट मुझे मिल गया, ये मिल गया one comma two, x one y one y two. इसी तरह से अगला एक्स का वैल्यू दिया मेरे बच्चे मैंने यहाँ पे टू, जब x की वैल्यू टू लेंगे टू स्क्वायर यानी फोर, तो x2 पर y वैल्यू आपको फोर मिल रही है। तो ये आपका y1 है, ये आपका y2 है। और मान लीजिए मैं थोड़ा सा और अच्छे से इसको बता देता हूं कि ये बड़ा है यहाँ पर, जी हाँ ये हमारा y एक्सिस है। तो ये x1 y1, फिर x2 y2, फिर x ये थ्री और ये फोर, और फिर ये ऐसे ही चलेगा। तो x2 पर y वैल्यू फोर मिल रही है, यानी एक तरह से यदि हम पॉइंट की बात करें बच्चे तो ये बन गया आपका पॉइंट। अगला ये है two comma four, x two y four. फिर यदि मैं नेगेटिव से ऐसे ही मैं x की वैल्यू थ्री लूंगा, मान लीजिए मैंने x को थ्री भी ले लिया, तो आप जानते हैं टू पर थ्री यानी एट, यानी x3 पर y एट बहुत ही कहीं ऊपर मिलने वाला है कोई पॉइंट।
मिलेगा। इसी तरह से मेरे बच्चे यदि मैं नेगेटिव साइड में आऊं कि x को मैं नेगेटिव वैल्यू दे रहा हूं, मैंने x को माइनस वन दिया, x minus one दिया तो two power minus one, two power minus one is one upon two power one. बिल्कुल ये लॉ ऑफ एक्सपोनेंट बहुत काम आने वाले हैं। Two power minus one is equals to one by two power one, यानी वन अपॉन टू, और वन अपॉन टू यानी कि आपको दिख रहा है कि जब आप x की वैल्यू माइनस वन ले रहे हैं तो y का वैल्यू एग्जैक्टली आपको वन अपॉन टू मिल रहा है। जी हाँ, ये एक पॉइंट आपके पास आया और ये है minus one comma one by two. ऐसे मैंने बच्चे, मेरे बच्चे यहां पर x का वैल्यू मैंने माइनस टू लिया, माइनस टू लिया, two power minus two, two power minus two, फिर वही कि one upon two power two यानी one upon four, two power two यानी फोर, वन बाई फोर, यानी आपको दिख रहा है x minus two पे हाफ से भी आधा हो गया और आपके पास आ गया माइनस टू पर y का वैल्यू वन बाई फोर। ये चल रहा है। जी हाँ, ये सारे पॉइंट्स। अब हम क्या करते हैं, इन सारे पॉइंट्स को ज्वाइन किए देते हैं। लीजिए बच्चे, ऐसे ही ज्वाइन करता है, समझिएगा एक बहुत जबरदस्त पैटर्न बन रहा है। ये थोड़ा सा मैंने दूर बना दिया है, ये देखें तो कुछ एक्चुअली ऐसे बनेगा। एक्स थ्री तो वाई यहाँ कहीं बहुत आगे जाएगा, एक्चुअली इतना भी नहीं और आगे बनेगा और ऊपर बनेगा एक्चुअली वो, ठीक है, तो ऐसे चलेगा। तो ये आपके पास आ गया टू पावर एक्स का स्केच। किसका स्केच आ गया जी? टू पावर एक्स का स्केच। क्लियर? आई थिंक ये तो क्लियर हो गया। देखिए लाइफ में आपने कई बार एक बहुत कॉमन सी कोटेशन सुनी होगी, एक कॉमन सी लाइन है जो बहुत जगह यूज होती है, इस आदमी ने यार जबरदस्त ग्रोथ की, इसने एक्सपोनेंशियल ग्रोथ करी है यार, कल तक तो ये इतना ही था, आज तो ये इतना हो गया। एक्सपोनेंशियल ग्रोथ, एक्सपोनेंशियल डिके, ये तो बहुत तेजी से नीचे आया यार, बहुत तेजी से इतना बढ़िया चलता था एकदम से, हाँ एकदम से गया। तो बिल्कुल वो जो सिचुएशन है एक्सपोनेंशियल ग्रोथ, एक्सपोनेंशियल डिके, आखिर क्यों बोलते हैं? तेजी से आगे बढ़ना है, तेजी से नीचे गिरना, बहुत तेजी से। इसे नॉर्मली हम एक्सपोनेंशियल से बोल रहे हैं, एक्सपोनेंशियल से रिलेट करते हैं। क्यों? देखिए ये रीजन दिख रहा है आप देखो अभी तो हम यहां पर टू से थ्री पर आए तो ही देखो ग्राफ कितना तेजी से ऊपर गया है, एक तरह से बिल्कुल ये हो गया स्ट्रेट जैसा। अब आप सोचो यहां आप थ्री पर एट होंगे और फोर यदि आपने एक्स का वैल्यू ले लिया तो और कितना ऊपर चले जाएंगे। देखो टू पावर फोर सिक्सटीन, अभी तो ये one two three four five six seven तक ही हम मैक्सिमम इस हाँ पे मार्क कर पा रहे हैं, सिक्सटीन तो कितना आगे होगा। और सोचिए टेन तक जाने में तो two power ten one G B हो जाएगा जी, हाँ वन जीरो टू फोर। तो क्लियर है, इतना आसान नहीं है, दिख रहा है बहुत तेजी से बढ़ता है। एक्स के छोटे से चेंज से वाई वैल्यू बहुत तेजी से बढ़ती है। Two power nine five one two है, हाफ जी बी है, लेकिन जैसे ही टू पावर टेन किया, जी हाँ वन जीरो टू फोर हो गया, डबल हो गया, बहुत तेजी से बढ़ गया। तो ये सारी चीजें एक्सपोनेंशियल का मतलब बहुत तेजी से बढ़ना, ये एक्सपोनेंशियल का ग्राफ टू पावर एक्स का। अब मैं आपसे एक और चीज पूछता हूं कि भाई क्या आप में से कोई है जो मुझे इसी तरह से थ्री पावर एक्स का ग्राफ बना देगा?
थ्री पावर एक्स का ग्राफ कोई है जो थ्री पावर एक्स का ग्राफ भी ऐसे ही इतनी आसानी से बना सकता है? आप कहोगे क्यों नहीं बना सकते, वैल्यू तो देनी है। अब तो हम सीख गए कि हम x को जीरो देते हैं, x को जीरो दिया थ्री पावर जीरो, ये कहता है कि वो तो a कुछ भी हो, चाहे टू पावर जीरो चाहे थ्री पावर जीरो, ये तो वन ही आएगा। हाँ, यानी एक पॉइंट तो यहां यही मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा। फिर आपने x की वैल्यू वन दी मेरे बच्चे, तो पहले x वन देने पे टू मिल रहा था, अभी x वन देने पे थ्री मिलेगा, ये वाला पॉइंट मिलेगा, मिलेगा नहीं मिलेगा भाई? इस वाले में तो x को वन देने से टू मिल रहा था, अब इसमें x को वन देने से थ्री मिलेगा, ये मिलेगा। फिर x को टू देंगे तो क्या मिलेगा? देखो अब x को टू दिया तो पहले फोर मिल रहा था, अभी टू पर क्या मिलेगा मेरे भाई? थ्री का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर यानी नाइन। ओहो, पकड़ ही नहीं पाएंगे जी, कहीं पता नहीं कहाँ होगा, टू पर तो बहुत ऊपर कहीं नाइन, कहीं पता नहीं कहाँ होगा ना। हम तो ए एट को ही मार्क नहीं कर <coughs> मार्क नहीं कर पाए थे इतने लेंथ में, वो तो नाइन मार्क करना है, बहुत ऊपर कहीं होगा। इसी तरह से नेगेटिव साइड में चलते हैं। नेगेटिव साइड में चले तो होगा क्या, देखो बच्चे यहां पे नेगेटिव साइड में जैसे ही मैंने माइनस वन रखा था तो मुझे मिला था x माइनस वन पर वन बाई टू यानी हाफ। अब यदि मैं x को माइनस वन रखता हूं तो थ्री पावर माइनस वन और थ्री पावर माइनस वन यहां से मुझे वन बाई थ्री नजर आ रहा है, यस। और वन बाई थ्री और वन बाई टू में कौन कम है? वन बाई टू तो पॉइंट फाइव है, वन बाई थ्री तो पॉइंट थ्री फोर के आसपास है, है? यानी कम है वन बाई थ्री। तो यहां कहीं मैं देख रहा हूं माइनस वन पर ऐसा कोई पॉइंट मिलेगा। माइनस टू पर ये जनाब वन बाय फोर हुए थे पॉइंट टू फाइव, और माइनस टू पर ये जनाब जो है वन बाय नाइन हो जाएंगे। देखो आप थ्री पावर माइनस टू यानी one upon three power two यानी वन अपॉन नाइन। हाँ मेरे बच्चे, तो वन अपॉन नाइन तो भैया वन बाय फोर से बहुत ही नीचे कहीं होगा। अब इन पॉइंट्स को ज्वाइन किया जाए तो ग्राफ कुछ ऐसा बनता है, देखिएगा, समझने की कोशिश कीजिएगा, और बहुत ही काम की चीज यहां से मिलने वाली है आपको। ये ग्राफ बनता है कुछ ऐसा। तो ये जो हमने पहले बनाया टू पावर एक्स का और अब बन रहा है थ्री पावर एक्स का। थ्री पावर एक्स में क्या देखा हमने कि जब एक्स पॉजिटिव है तो हमें थ्री पावर एक्स से वैल्यू टू पावर एक्स के कंपैरिजन में ज्यादा मिल रही है और काफी ज्यादा मिल रही है। वन पर टू, वन पे थ्री, टू पे फोर, टू पे नाइन, डिफरेंस बढ़ता जाएगा, इन दोनों के बीच में गैप बढ़ता जाएगा ग्राफ के बीच में। इसी तरह से लेकिन यदि मैं नेगेटिव साइड की बात करूं तो नेगेटिव साइड में मुझे वन बाय हाँ थ्री पावर एक्स से जो वैल्यू मिल रही है वो कम मिलेगी टू पावर एक्स के कंपैरिजन में। क्यों? क्योंकि इस बार बड़ा नंबर नीचे चला गया, क्योंकि पावर नेगेटिव होना यानी नीचे पावर पॉजिटिव होना, तो बड़ी वैल्यू नीचे जा रही है और नीचे वैल्यू बढ़ रही है तो ऑब्वियस सी बात है ओवरऑल वैल्यू कम होती जाएगी, ये वैल्यू।
इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि यहां से ग्राफ y axis को अप्रोच कर रहा है, स्टीप हो गया है बहुत ज्यादा, और यहां से ग्राफ x axis को अप्रोच कर रहा है। अब यदि मैं आपसे कहूं कि भाई कोई है जो फोर पावर x का ग्राफ बनाएगा, आप कहोगे common sense, four power x का ग्राफ ऐसे बन जाएगा, ऐसे यहां से और नीचे और यहां से और ऊपर। यानी कोई यदि आपको फोर पावर x का ग्राफ बनाने की कहे तो आप फोर पावर x का ग्राफ कुछ ऐसे बना दोगे, सर ये फोर पावर x है, होगा ना? हाँ बिल्कुल क्लियर। और इसमें एक बहुत कॉमनली यूज होने वाला फंक्शन, और वो फंक्शन है, मान लो मैं आपसे कहूं कि भाई ई पावर x का स्केच बनाओगे क्या कोई, तो देखिए रैशनल इरेशनल नंबर के वक्त में ई से आपको परिचित करा चुका हूं, ई से आपका परिचय कराया जा चुका है। याद कीजिए ई की अप्रॉक्सीमेट वैल्यू हमने क्या बात करी थी कि ई जो है वो अप्रॉक्सीमेटली 2.71 के आसपास होता है। जी हाँ, ये एक इरेशनल नंबर है और इसे हम 2.71 के आसपास डिस्कस किए थे। तो आप देखो यदि e पावर x की बात की जाएगी तो e जो है वो 2.71 है, यानी 2 और 3 के बीच में है। जी हाँ, 2 से ज्यादा है, 3 से कम है, तो ऑब्वियस सी बात है e पावर x का ग्राफ जो है वो 2 पावर x के और 3 पावर x के बीच में कहीं नहीं बनेगा, बिल्कुल बनेगा। यानी यहां बीच में बनाऊंगा तो क्या बनेगा, e पावर x का स्केच। मुझे लेकिन एक ही चीज समझ में आ रही है, यार पैटर्न एक ही जैसा है, तेजी से बढ़ना है, जैसे जैसे बेस बढ़ेगा वैसे वैसे इसका बढ़ने का रेट जो है वो और ज्यादा हो जाएगा, बहुत तेजी से बढ़ेगा। क्लियर। अब मेरे बच्चे यहां पर मैं आपसे कुछ और चीजें पूछ रहा हूं, कोई है जो मुझे यहां पर इसका ग्राफ बना देगा? भैया y is equals to one by two to the power x, कोई इसका ग्राफ बनाएगा? वन बाई टू का पावर x बोलें या आप सभी जानते हैं कि टू पावर माइनस एक्स बोलें, क्योंकि ये one upon two power x ऊपर गया तो आपको पता है कि ये ऊपर जाके क्या बन जाएगा, टू पावर माइनस एक्स। तो यहाँ पे हम ऐसे भी देख सकते हैं। तो क्या कोई मुझे one by two power x यानी टू पावर माइनस एक्स का स्केच बना के दे सकता है? अब मैं समझता हूं स्केच बनाने में किसी को किसी से कोई परेशानी नहीं है, बहुत आसानी से सभी लोग बना पा रहे हैं कि सर x की वैल्यू देखिए वही तो निकालना है, निकाल लेते हैं कि सर हमने x को जीरो दिया, अब यहां वापस वही आ गया कि x को जीरो दिया तो टू पावर जीरो आ गया, टू पावर जीरो तो वो तो हमें पता है कि वन के इक्वल, यानी अभी भी ये पॉइंट तो सेम ही रहे। तो देखिए ये पॉइंट बड़ा मजेदार है, zero comma one, x zero y one, ये हर ग्राफ पर होगा, चाहे ए की वैल्यू आप कैसी भी लें, चाहे ए आप जो है two three four five e लें, चाहे one by two one by three one by seven आप कुछ भी लें, हर केस में ये पॉइंट हर ग्राफ में होने वाला है, यानी कॉमन पॉइंट है। और वो हमने देखा भी है a power zero is equals to one में बोला है कि जो जो वेल डिफाइंड ए है उन सब पर पावर जीरो के लिए ए पावर जीरो की वैल्यू वन ही होगी। Is it clear? Yes. अब जरा गौर से देखिएगा क्या हो रहा है। मैं यहां पर मेरे बच्चे x की वैल्यू वन दे रहा हूं, जब मैं x की वैल्यू वन दूंगा तो क्या होने वाला है, नजारा देखिए आप। X वन दिया तो टू पावर माइनस वन मिला, टू पावर माइनस वन, ओहो टू पावर माइनस वन यानी वन बाई टू, यानी x one पर y वैल्यू कितनी मिल रही है, वन बाई टू।
बड़ा मजेदार है। पहले मुझे वन पर वन से ज्यादा वैल्यू मिल रही थी, अभी वन पर वन से कम मिल रही है, मिल रही है ना। अब मैंने x को टू दिया मेरे बच्चे, x टू दिया तो two power minus two, two power minus two कितना हो गया, वन बाय फोर। यस जी हाँ, टू पावर माइनस टू यानी वन बाय टू स्क्वायर यानी वन बाय फोर, यानी टू पर वैल्यू मिल रही है वन बाय फोर, थ्री पर मिलेगी one by eight. Yes exactly. अब मैं नेगेटिव साइड की वैल्यू पकड़ता हूं, मैंने x को माइनस वन दिया। अब मेरे बच्चे यदि x माइनस वन है तो माइनस एक्स तो प्लस वन बन जाएगा ना, बिल्कुल बन जाएगा। x यदि माइनस वन है तो माइनस वन तो प्लस वन बन गया, two power plus one, two power plus one यानी टू, यानी x माइनस वन पर y की वैल्यू टू आ रही है। ओहो, यानी ये वाला पॉइंट। x को माइनस टू लेते हैं, x को जैसे ही माइनस टू लिया तो x power minus x, two power minus x का मतलब क्या हो जाएगा कि x की वैल्यू माइनस टू तो माइनस एक्स का value two, two power two, two power two यानी फोर। यस एग्जैक्टली, यहां माइनस टू पर वैल्यू मिलने वाली है, यहां कहीं माइनस टू पर फोर, बिल्कुल। इसी तरह से मेरे बच्चे यदि मैं माइनस थ्री की बात करूंगा तो माइनस थ्री पर एट कहीं बहुत ऊपर वैल्यू मिलेगी, मिलेगी। इन सबको ज्वाइन करते हैं, इन सबको ज्वाइन करते हैं तो ग्राफ ये बनता है। ओए तेरी, समझ गए, यही ग्राफ बन गया। बस ये यहां बन रहा था फर्स्ट क्वाड्रेंट में, ये हमारा सेकंड में बन गया। जो सेकंड में बन रहा था वो फर्स्ट में बन गया। या यूं कहूं कि टू पावर एक्स के ग्राफ की ही यदि वाई एक्सिस के अबाउट मिरर इमेज ले लो, इस वाले का इमेज यहां, इस वाले का इमेज यहां, तो यही आ गया। जी हां, तो आप देखो टू पावर एक्स का ग्राफ तो मुझे दिख रहा था कि काफी हद तक इंक्रीजिंग पैटर्न का था। यदि आप देखोगे टू पावर एक्स में तो क्या था, एक्स बढ़ने के साथ साथ वाई बढ़ रहा था, यानी एक इंक्रीजिंग पैटर्न है, एक्स बढ़ा वाई बढ़ा, एक्स छोटा वाई छोटा। यहां देखो तो डिक्रीजिंग पैटर्न है, एक्स बढ़ रहा है, आप लेफ्ट से राइट आओगे तो एक्स बढ़ेगा, एक्स बढ़ रहा है लेकिन आप ऊपर से नीचे आ रहे हो ग्राफ में, यानी वाई वैल्यू कम हो रही है, तो एक्स बढ़ने के साथ वाई कम हो रहा है, यानी ये एक डिक्रीजिंग पैटर्न है। अब बेसिक कॉमन सेंस है कि यदि मैं आपसे कहूं कि मेरे बच्चे नहीं, मुझे तो आप जो है one by three to the power x यानी three to the minus x का स्केच बना के बताओ, आप कहेंगे बना देते हैं। बेसिक सेंस क्या कि सर ये समझ में आ गया ना, इसका इमेज लिया तो ये बन गया, तो फिर ये ग्रीन वाले का इमेज लेंगे तो ग्रीन वाला वापस बन जाएगा कि भाई हम थ्री पावर एक्स के स्केच को थ्री पावर माइनस एक्स यानी वन बाय थ्री के वन बाय थ्री power x के स्केच में बदल सकते हैं। बस आपको ऐसे बनाना है जी, लीजिए बना दिया।
This is of the graph one by three to the power x या थ्री पावर माइनस एक्स, एक ही बात है, होगा ना? देखो ना, क्यों नहीं होगा यार, वही जीरो पे वन मिलेगा, वही माइनस वन प्लस वन लोगे तो क्या मिलेगा, प्लस वन लोगे तो one by three, one by three, one by two से कम है, नीचे आ जाएगा, क्योंकि ये प्लस वन पे वन बाई टू दे रहा था, ये वन बाई थ्री देगा, टू पर ये वन बाई फोर दे रहा था, वन बाई नाइन देगा, वन बाई नाइन तो काफी कम है, नीचे आ जाएगा। नेगेटिव साइड में देखो, माइनस वन पर ये जनाब टू पावर वन बन रहे थे, टू दे रहे थे, ये बन जाएंगे थ्री पावर वन यानी थ्री देंगे, ऊपर मिलेगा। माइनस टू पर ये टू पावर टू यानी फोर दे रहे थे, ये जनाब तो नाइन पहुंच जाएंगे, थ्री पावर टू बहुत तेजी से ऊपर जाएंगे, तो ये ग्राफ बन गया, बना नहीं बना। और आप ज्ञानी लोग तो अब समझ गए हैं कि सर ऐसे ही यदि इसके ग्राफ रेड वाले की इमेज ले ली जाए तो आपको one by four to the power x का स्केच भी मिल जाएगा, मिल गया ना। यानी जैसे जैसे यदि पावर x पॉजिटिव वाले के हमने प्लस x लिया है, तो जैसे जैसे आप यहां पर a की वैल्यू यानी बेस का वैल्यू बढ़ाएंगे टू थ्री फोर, वैसे वैसे यहां से y एक्सिस और यहां से x एक्सिस को अप्रोच करेगा। लेकिन माइनस एक्स वाले केस में जब पावर माइनस एक्स लिया तब भी बात वही है कि यहां पे डिक्रीजिंग बनेगा और जैसे जैसे बेस का वैल्यू बढ़ाएंगे, नहीं बेस बढ़ नहीं रहा है, कम हो रहा है। देखिए वन बाय टू से वन बाय थ्री आए तो वन बाय थ्री तो कम हो गया, बेस कम हो गया, बेस कम होने पर ये वाई एक्सिस को अप्रोच करेगा, ये नीचे जाएगा, एक्स एक्सिस को अप्रोच करेगा। ये हमारा एक्सपोनेंशियल ग्राफ। आप सोच रहे होंगे यह चैप्टर तो Logarithm था, ये क्या कहानी है। देखिए हर बढ़िया चीज को सीखने के लिए बढ़िया प्लेटफॉर्म चाहिए और वो प्लेटफॉर्म हम तैयार कर रहे हैं। मेरे बच्चे, अब मैं आपसे बस इतनी सी गुजारिश करता हूं कि क्या आप मुझे y is equals to one to the power x का स्केच बना के बताएंगे? आप कहोगे अरे यार ये देते पहले तो हम सारे के सारे बना देते, ये तो कितना आसान है कि x की वैल्यू आप कुछ भी दे लो, जीरो दे लो, वन दे लो, माइनस वन दे लो, टू दे लो, माइनस टू दे लो, हर बार वन ही मिलेगा। जी हाँ, one to the power one one, one to the power seven one, one to the power minus eight one, one to the power zero one, यानी ये तो हमेशा वन ही देगा। हाँ, ये लाइन बन जाएगी y is equals to one to the power x। अब मैं चलो इसको पूरा एक साथ बना देता हूं, डार्क लाइन, हार्ड लाइन बना दी। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं, कोई व्यक्ति कल भी लाख रुपए महीने कमा रहा था, एक साल बाद भी लाख रुपए महीने कमा रहा है, पांच साल बाद भी लाख रुपए महीने कमा रहा है, ग्रोथ हुई क्या उसकी? नहीं हुई ग्रोथ, वो तो कांस्टेंट है।
जी हाँ, पांच साल पहले भी लाख रुपए महीने कमा रहा था, आज भी लाख रुपए महीने कमा रहा है, पांच साल बाद भी लाख रुपए महीने कमा रहा है। ग्रोथ है क्या उसकी? नहीं है, कांस्टेंट है। तो क्या उसके लिए आप बोलोगे एक्सपोनेंशियल ग्रोथ कर रहा है भाई? अरे यार एक्सपोनेंशियल क्या हो, तो ग्रोथ ही नहीं है वहां तो, वहां तो किसी भी तरह की ग्रोथ नहीं है। और एक्सपोनेंशियल तो बहुत तगड़ी होती है कि भैया पिछले साल लाख रुपए मैंने कमा था, आज पांच लाख रुपए कमा रहा है, और पांच साल बाद तो भाई साहब एक करोड़ रुपए मैंने कमा रहा होगा। ये होती है एक्सपोनेंशियल ग्रोथ, तो होती नहीं होती। तो यहां तो हमें दिख रहा है कि ये तो कांस्टेंट है जनाब, इसको क्या मैं एक्सपोनेंशियल बोल सकता हूं क्या? ना, कभी नहीं। यानी यदि मैं एक्सपोनेंशियल फंक्शन की बात कर रहा हूं तो एक बड़ी मजेदार चीज हमने यहां पे कंक्लूड कर ली कि भैया ए जो है वो वन नहीं ना होना चाहिए। वन के केस में हमारा ये फंक्शन एक्सपोनेंशियल फंक्शन ना होके क्या होगा, एक कांस्टेंट फंक्शन होगा। तो यदि a power x exponential function की बात की जाए तो ये ध्यान रखिएगा वहां पर ए को हमें वन नहीं लेना है, ठीक। चलिए अब मैं आपसे एक और गुजारिश करता हूं, एक और बहुत ही बढ़िया गुजारिश कि मैं आपसे यहां पर कहता हूं कि भाई क्या कोई मुझे y is equals to minus two to the power x का स्केच बना के देगा? दे दोगे यार, क्या दिक्कत है, बहुत आसान है, बनाओ फटाफट से। तो बनाया होगा स्केच, काफी लोगों ने बना दिया, बिल्कुल सही कि सर कुछ नहीं करना है सर, बहुत आसान है, ग्राफ बना लिया हमने। कैसे कि सर x को जीरो दिया, y one आ गया, जीरो कॉमा वन एक पॉइंट आ गया, ठीक है। फिर सर हमने x को वन दिया, जी हाँ x को वन दिया तो यहां पर माइनस टू पावर वन आपके पास माइनस टू आ गया, यानी x one पर y की वैल्यू आपको माइनस टू मिल रही है, यानी यहां कहीं आपका पॉइंट माइनस टू वाला, ठीक। कि सर फिर x को हमने टू दिया, चलिए जी दे दिया टू, टू दिया तो सर यहां पर माइनस टू का स्क्वायर, माइनस टू का स्क्वायर फोर, जी हाँ, तो सर यहां पर आपको फोर मिल जाता है, ये आपका एक और पॉइंट आ गया। थ्री दिया तो उस केस में आपके पास कि सर माइनस टू का क्यूब यानी माइनस एट आ जाएगा, तो माइनस एट यानी नीचे कहीं पॉइंट आए। नेगेटिव साइड में कि सर नेगेटिव साइड में भी ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है कि सर माइनस वन दिया, माइनस वन दिया तो minus two power minus one actually one upon minus two power one बन गया, यानी माइनस टू आ गया, यानी माइनस वन पर माइनस टू आ गया। फिर इसी तरह से सॉरी माइनस वन पर माइनस वन बाई टू आ गया, माइनस वन पर minus of one by two, जी हाँ, कि जैसे हमने यहाँ पे वन दिया तो ये माइनस टू पावर, हाँ one upon minus two power one बन गया, यानी माइनस हाफ आ गया, यानी यहाँ आ गया। फिर इसी तरह से हमने माइनस टू दिया सर तो माइनस टू बन गया, वन अपॉन माइनस टू का स्क्वायर यानी वन बाय फोर आ गया, यानी माइनस टू पर जो वैल्यू आएगी वो वन बाय फोर ही आएगी। इन सारे पॉइंट्स को सर हम ज्वाइन कर देते हैं। चलिए जी आप लोग कह रहे हैं तो मैं इन पॉइंट को ज्वाइन कर देता हूं कि सर ये ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, इसी तरह से फिर ऐसे, फिर ऐसे ऐसे सर जिगजैग सा ग्राफ बन जाएगा। और आप में से काफी लोगों ने जिगजैग सा ग्राफ बनाया कि सर यहाँ जैसे जैसे आगे जाओगे ये नीचे पास आता जाएगा और यहाँ बहुत ऊपर तक जाएगा, ऐसे जाएगा। अब मैं आपको एक बहुत बढ़िया ज्ञान देता हूं भाई साहब, आज तक इसका graph minus two power x का ग्राफ मुझसे भी नहीं बना, बस आप बना दिए हैं, यानी आप तो मुझसे भी आगे निकल गए हैं। ये तो वो वाली बात हो गई, गुरु गुड़ तो चेला शक्कर। जी हाँ, तो यहां पर मेरे बच्चे ये ग्राफ हम आज तक नहीं बना पाए और आप बना लिए हैं जी जिग जैग। थोड़ा सा बचपन से उठो, सिर्फ पढ़ने लिखने में ही जो है बचपन, हाँ क्या कहते हैं बचपना है, बाकी तो सब आप पूरी तरह से व्यस्त हो चुके हो। पढ़ने लिखने में आज भी हमारे लिए जो है मतलब नंबर्स का मतलब इंटीजर्स है। आज भी यदि हम नंबर, मैं कह रहा हूं कि x की वैल्यू लेकर आप ग्राफ बनाओ तो आज भी हमारे लिए x की वैल्यू का मतलब वन ले लो, टू ले लो, जीरो ले लो, माइनस वन ले लो, इन्हीं पर है। आज भी हम जो है x का मतलब यानी वैल्यू लेने के बाद नहीं समझते कि एक बार हाफ लेके देखते हैं, एक बार वन बाई थ्री लेके देखते हैं, एक बार सेवन बाई टू लेके देखते हैं ना, कहा है क्यों लेंगे? अरे सिंपल सी बात है कि क्यों लेंगे ना यार, कंफर्ट नहीं है हमारा, कौन निकालेगा टू का पावर सेवन बाई टू, हाँ टू का पावर सेवन निकलवा लो हमसे, हम निकाल देंगे, सिक्सटी फोर होगा, हाँ होगा ना सिक्सटी फोर, अरे है वन ट्वेंटी एट होता है जी हाँ। तो ध्यान दो, हम निकाल देंगे टू पावर सेवन निकाल देंगे सर, कोई दिक्कत नहीं, आप हाँ सिक्सटी फोर कर रहे हो, हम तो वन ट्वेंटी एट ही करेंगे, कोई दिक्कत ही नहीं। ठीक है भाई, मान लिया वन ट्वेंटी एट है और आप टू पावर सेवन निकाल देंगे, सेवन बाई टू नहीं निकाल सकते। लेकिन एक चीज़ बहुत बढ़िया बात किसी एक बहुत समझदार व्यक्ति ने कही है, every success takes place outside the comfort zone. भैया सफलता कंफर्ट जोन के बाहर आने से ही मिलती है। जिसने कंफर्ट में रह के काम किया वो सफल नहीं हुआ, जिसने परेशानियां झेली वही सफल होता है और जबरदस्त तरीके से सफल होता है। मैं आपको एक बहुत बढ़िया किस्सा सुनाता हूँ सफलता का। सफलता किसे कहते हैं और सफलता जो है वो बोलती है, बहुत जबरदस्त तरीके से बोलती है। जी हाँ, चार्ली चैपलिन को आप सभी जानते होंगे। चार्ली चैपलिन जो है उनको मैं नहीं समझता कि कोई भी नहीं जानता होगा, किसी भी एरा का बंदा हो, चाहे वो हमारे से पुराने यानी हमारे माता पिता, हमारे दादा, इनकी एज एज का बंदा हो, चाहे हाँ हमारी एज का बंदा हो, चाहे आपकी एज का बंदा हो, चाहे आपके से भी छोटे हों कुछ। जी हाँ, जो मतलब मैं ये मानता हूँ कि हो सकता है कि भाई आपसे छोटे वाले डोरेमोन को ज़्यादा जानते हैं, नो, हाँ, नोबिता को ज़्यादा जानते हैं, शिनचैन बनने की कोशिश करते हैं, बट फिर भी चार्ली चैपलिन के बारे में सभी ने सुना है, सभी जानते हैं, कहीं ना कहीं आपने देखा भी होगा निश्चित है। एक ऐसा कलाकार जिसने कभी भी पर्दे पर आवाज नहीं निकाली, बोला नहीं कभी भी।
जानते हैं कि मतलब बहुत सारी उनकी मूवीज ऐसी थी जो हाँ मतलब ऑस्कर के लिए एलिजिबल थी, ऑस्कर मिलना चाहिए था। लेकिन जैसे इंडिया में भी होता है ना कि जब हमारे देश की किसी एक पार्टी की सरकार आती है तो उस पार्टी के लोगों को जो है पद्मश्री मिलनी शुरू हो जाती है, पद्म विभूषण मिलना शुरू हो जाता है, जी हाँ, उस पार्टी के लोगों को भारत रत्न भी मिल जाता है। फिर दूसरी पार्टी आती है तो वो कहती है अरे इसको गलत दे दिया, हम इसको देंगे जी। ऐसे चलता नहीं चलता? तो इस देश में नहीं चलता ऐसा, सभी जगह चलता है। चार्ली चैपलिन को ऑस्कर के लिए कभी भी नॉमिनेट नहीं किया गया, इवन if दिया नहीं गया उनको ऑस्कर। हाँ क्यों? जूरी का हमेशा मानना था, जो हाँ क्या कहते हैं ऑस्कर की जूरी थी, कई बार नॉमिनेशन भी हुआ लेकिन हाँ दिया नहीं उनको। रीजन बीइंग कि उनका मानना था कि कम्युनिस्ट है बंदा, कम्युनिस्ट, कभी पढ़िएगा गूगल पे, हाँ सर्च कीजिएगा, गूगल कीजिएगा कम्युनिस्ट का मतलब क्या होता है। चार्ली चैपलिन को ऑस्कर की जूरी जो है वो कम्युनिस्ट मानती थी, इसीलिए उनको कभी भी ऑस्कर नहीं दिया गया। लेकिन बहुत समय बाद जब चार्ली चैपलिन काफी बुजुर्ग हो चुके थे, बहुत समय बाद जो है चार्ली चैप हाँ जूरी को, जो ऑस्कर की जूरी में भी लोग बदले, लोग बदले तो समय के साथ सोच भी बदलती है, निश्चित रूप से इसमें कोई डाउट ही नहीं है। देखिए समय के साथ सोच नेताओं की नहीं बदलती है। नेता चाहे हमारे हाँ दादा की एज के वाले हों, चाहे हमारे पिता की एज वाले हों, चाहे हमारी एज वाले हों, चाहे आपकी एज में भी बहुत सारे लोग नेता, आप में से भी काफ़ी लोग नेता हैं जो ग्रुप में नेतागिरी करते रहते हैं, ठीक है। तो नेता चाहे कैसा भी हो, उसकी सोच है कि भाई कैसे भी गद्दी मिल जाए जी, और वो जो है हिंदू मुस्लिम और सिख ईसाई और हाँ ज़्यादा आ जाए, मान लो वहाँ कोई ऐसी जगह है जहाँ हिंदू और मुस्लिम जो है ही नहीं, वहाँ हिंदू हिंदू हैं, तो भाई वो फिर वो आ जाता है कि भाई ये तो राजपूत है और ये जो है एस सी एस टी वाला है या हाँ अनुसूचित जाति वाले हैं, मतलब ऐसे। तो वो तो हमेशा इस तरह का हाँ सेग्रीगेशन दिखाते रहते हैं, करते रहते हैं, क्योंकि उनको अपनी गद्दी चाहिए। लेकिन जो इंटेलेक्चुअल लोग हैं, जैसे जैसे हाँ जनरेशन बदल रही है, इंटेलेक्चुअल लोगों की सोच बदल रही है। आप में से काफी लोगों की सोच बदल रही है। ऐसा नहीं है कि सोच अब बदल रही है, पुराने जमाने में भी इंटेलेक्चुअल लोग हुआ करते थे। भगवान राम क्षत्रिय थे, लेकिन कभी आपने भगवान राम के आगे सिंह नहीं लिखा सुना, राम सिंह नहीं सुना आपने, सुना क्या कभी राम सिंह? कृष्ण जो है वो यादव थे, लेकिन कभी भी आपने उनका पूरा नाम श्री कृष्ण के अलावा या राधा कृष्ण सुन लिया होगा, कभी सुना कि कृष्ण यादव नहीं सुना ना? नहीं, ऐसे वो वो खुद भी जा, जात बिरादरी को नहीं मानते थे। तो समय के साथ इंटेलेक्चुअल लोग आ रहे हैं, चीज़ें बदल रही हैं। तो उस समय में भी ऐसा हुआ कि ऑस्कर की जूरी में कुछ नए लोग आए, तो उनको लगा कि यार कहीं ना कहीं ऑस्कर की जूरी से जो है एक बड़ी मिस्टेक हुई है कि चार्ली चैपलिन को हमने अवार्ड नहीं दिया।
अब क्योंकि उन्होंने चार्ली चैपलिन ने उस वक्त फिल्म बनाना बंद कर दिया था, तो अब फिल्म बना नहीं रहे, तो अब ऑस्कर तो दे नहीं सकते उनकी किसी फिल्म को, क्योंकि ऑस्कर तो इस साल की फिल्म का इस, अगले साल मिलना है, इस साल की फिल्म का अगले साल मिलना है, ऐसे चलता है ना। तो अब ऐसा तो है नहीं कि 20 साल पुरानी फिल्म के लिए ऑस्कर इस साल मिलेगा। तो ऑस्कर की जूरी ने चार्ली चैपलिन को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया। उनको बुलाया गया स्टेज पर। चार्ली चैपलिन काफी बुजुर्ग हो गए थे, मेरे पास वो वीडियो क्लिप भी है, मतलब एक छोटी सी। चार्ली चैपलिन को जब बुलाया गया, उनको ऑस्कर, हाँ, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया और उनसे कहा गया कि 5 मिनट आपके पास हैं, आप माइक पर कुछ बोलिए। चार्ली चैपलिन एक ऐसी शख्सियत जिसने कभी भी पर्दे पर एक शब्द नहीं बोला, उसे 5 मिनट बोलने के लिए दिए गए स्टेज पर। क्या किया होगा चार्ली चैपलिन ने, सोचिए आप, क्या क्या अंदर भावनाएं उनके अंदर रही होंगी, उन्होंने क्या क्या बोला होगा, कि, किस किस का शुक्रिया अदा किया होगा, या कोई गिला शिकवा, कोई इंडियन होता तो ओ मेरे को अभी तक नहीं दिया था, कम्युनिस्ट मान रहे थे मेरे को, ऐसे बोल देता। चार्ली चैपलिन माइक पर आए जरूर, लेकिन यकीन मानिए 5 मिनट उनको बोलने के लिए दिए गए थे। चार्ली चैपलिन कुछ बोलते उससे पहले उनकी वही ऐसे हाथ और चेहरा हिलाने वाली जो स्टाइल थी, वो स्टाइल उनके मतलब वो गदगद हो गए, आंखें नम थी, वो वैसे ही उसी स्टाइल में जिस स्टाइल में पर्दे में वो चलते थे वैसे ही वो 2 कदम चले और माइक तक आए। और उसके बाद जो हुआ वो कभी आप देखोगे, कहीं सुनोगे तो मजा आएगा और पता चलेगा किसे कहते हैं कामयाबी। सर चढ़ के बोलती है। यदि आप वाकई एक शख्स हैं जो कंफर्ट जोन से बाहर आके काम किए हैं, सोचिए कंफर्ट जोन कित, कितना कंफर्ट जोन है यार। मतलब आप सोचो आज की तारीख में कार्तिक आर्यन से कह दिया जाए या सलमान भाई से कह दिया जाए कि भाई राधे बनाओ दोबारा और बोलना नहीं कुछ भी इस बार, कितना बड़ा काम है बिना बोले सालों फिल्मी जगत में काम करना, फिल्में बना देना। जब चार्ली चैपलिन थोड़ा सा चल के माइक के सामने आए ना बच्चे, 5 मिनट उनको मिले थे। और ऑस्कर ऐसा प्लेटफॉर्म है वहां का, हाँ क्या कहते हैं, ये मान के चलो जो सेलिब्रेशन होता है, जो समारोह होता है, जो वहां पर फैसिलिटेशन सेरेमनी होती है, उसमें टाइम होता है, सब कुछ टाइम पर। 5 मिनट बोला मतलब 5 मिनट ही मिलेंगे, 5.5 भी नहीं मिलेंगे, 5.5 भी नहीं चलेगा।
ऐसा नहीं कि आए और मित्रों बोल के पांच मिनट बैठ गए और फिर शुरू हो गए, बस वहां पांच मिनट मतलब पांच मिनट, भाई सब चार्ली चैपलिन जी खिसक कर आए और उसके बाद यकीन मानिए उस हॉल में जितने भी लोग थे सब खड़े हो गए। चार्ली चैपलिन कुछ नहीं बोल पाए बारह मिनट तक, पांच मिनट नहीं बारह मिनट तक। ऑस्कर में पहली बार ऐसा हुआ, बारह मिनट तक लोग तालियां बजाते रहे। चार्ली चैपलिन को बोलने ही नहीं दिया गया, क्योंकि वो बोलना भी नहीं चाहते, क्योंकि उनकी बोलने की कामयाबी थी ही नहीं। और वो बारह मिनट चार्ली चैपलिन के, उनका कहना था कि जिंदगी के सबसे हसीन पल थे जब उन्हें पता चला कि मैं क्या हूं, मैंने क्या किया है। उन्होंने कहा कि मुझे आज पता चला कि मैंने क्या किया था। जी हाँ, यदि आप कंफर्ट जोन से बाहर आके कुछ करोगे तो सच है, यकीन मानिए सफलता बोलेगी। और यह आईआईटी करना जो है उसको यदि आप सफलता का पैरामीटर मान रहे हो और वो भी नहीं कर पा रहे हो, बताओ कैसे काम चलेगा। हम उसमें भी जो है कंफर्ट जोन से बाहर नहीं आना चाहते हैं। मेरे बच्चे चलिए, हाँ बातें चलती रहती हैं। ये एक बहुत ही बढ़िया किस्सा मुझे याद आया तो मैंने आपको आपके साथ शेयर किया। ये जो ग्राफ बनाना था, मैंने कहा ना कि ये ग्राफ हम आज तक नहीं बना पाए। रीजन बीइंग कि हम जो है प्रॉपर तरीके से नंबर्स सोचते हैं, अभी हम बच्चे रही रहे हैं। हमें पता है कि जब हम x की वैल्यू ले रहे हैं तो हम x को हाफ भी लेना चाहिए, x को वन बाय थ्री भी लेना चाहिए, x को ट्वेंटी ट्वेंटी वन लेना है तो वन बाय ट्वेंटी ट्वेंटी वन भी लेना चाहिए। अब आप सोचिए, आपने यहां पे मेरे बच्चे जीरो पर वन वैल्यू ले ली, वन पर आपने माइनस टू ले ली, दोनों को ज्वाइन कर दिया। अब ज्वाइन करने किया है तो कहीं ना कहीं यहां पर हाफ होगा, उस हाफ पर जो y वैल्यू आ रही है वो ये आ रही है आपके हिसाब से। भाई x is equals to half वाला ग्राफ का पॉइंट मैंने पकड़ा तो भैया y कुछ ऐसा दिख रहा है, भाई कोई पॉइंट तो है, कोई पॉइंट तो है x is equals to half वाला इस ग्राफ में, क्योंकि हमने तो कॉन्टिन्यूअस ऐड कर दिया, ज्वाइन कर दिया यहां पर। अब लेकिन आप देखो क्या x is equals to half रखने से हो रहा है, माइनस टू का power half, square root of minus two, लग गई जी बात, लग गई ना। Minus two belongs to real number, not belongs to real number. ये तो रियल नंबर ही ना है लाला, और हम तो रियल ले लिए हैं।
तो क्या करेंगे? इतना ही नहीं, समझिएगा, आपको हाँ, फाउंडेशन मैथ्स में क्यों सारी चीजें बहुत आराम से बताई हैं, बहुत छोटी छोटी चीजें बताई हैं, उसका मजा आएगा आगे। देखिए माइनस टू का आप, हाँ जैसे आपने पावर हाफ लिया, does not belongs to real number. मैंने कहा नहीं यार मुझे मजा नहीं आया, वन बाय थ्री लेते हैं, आप कहोगे रियल नंबर। नेगेटिव नंबर का क्यूब रूट डिफाइन होता है और नेगेटिव होता है। माइनस एट का क्यूब रूट कोई पूछा आप बता दोगे minus two, minus twenty seven का क्यूब रूट पूछा बता दोगे माइनस थ्री, माइनस वन का क्यूब रूट पूछे बता दोगे माइनस वन। तो ऐसी कुछ ना कुछ वैल्यू माइनस टू के क्यूब रूट की भी होती होगी, यस होती है, रियल होती है। फिर मैंने कहा कि नहीं यार मुझे मजा नहीं आया, माइनस टू का पावर वन बाय फोर बताओ, आप कहोगे ले जी लाला जे भी रियल नंबर ना होना, हाँ ये भी रियल नंबर नहीं है, नहीं है ना, क्योंकि इसको तो मैं क्या लिख सकता हूं, इसे तो माइनस टू का पावर वन बाय टू का पावर वन बाय टू लिख सकता हूं भैया, और ये तो नॉन रियल का स्क्वायर रूट है, नॉन रियल आ गया। इतना ही नहीं, और मजेदार देखिए, माइनस टू का power one by twenty twenty not a real number, minus two का power one by twenty twenty one is a real number, minus two का power one by twenty twenty two not a real number. जब भी आप नेगेटिव नंबर का इवंथ रूट निकालते हो, चाहे आप पावर वन बाय फोर, चाहे पावर वन बाय फोर, चाहे पावर वन बाय ट्वेंटी ट्वेंटी, चाहे वन बाय ट्वेंटी ट्वेंटी टू, जी हाँ ये रियल नंबर नहीं होता है। लेकिन पावर में जब आप इवंथ रूट की जगह ऑड रूट की बात कर रहे हो, one by three, one by five, one by twenty twenty one की बात कर रहे हो, ये रियल नंबर है। अब आप जरा देखिएगा, यहां x की वैल्यू ये है, यहां x की वैल्यू ये है, यहां x की वैल्यू ये है। मैं कहूं इन दोनों x वैल्यूज के बीच में डिफरेंस बता दे लाला, वन बाय ट्वेंटी ट्वेंटी बहुत छोटा नंबर है, वन बाय ट्वेंटी ट्वेंटी वन उससे और थोड़ा सा छोटा नंबर है, वन बाय ट्वेंटी ट्वेंटी टू और छोटा नंबर है। लेकिन मैं आपसे कहूं कि वन बाय ट्वेंटी ट्वेंटी निकाल के बताओ जी मेरे को, नहीं बताएगा आप में से कोई, इतना छोटा नंबर है। तो सोचो जब x की वैल्यू में मैंने इतना सा चेंज किया, इस छोटे नंबर से यहां आया, और स्विचिंग कैसी हो रही है y की, x इतना सा बदला है मैंने, बहुत जरा सा, मैं स्केल में मार्क भी नहीं कर पाऊंगा यहां पे वन बाय ट्वेंटी ट्वेंटी और वन बाय ट्वेंटी ट्वेंटी वन कहां, दो अलग अलग पॉइंट मार्क भी नहीं कर पाऊंगा। लेकिन उसमें y की स्विचिंग कैसी हो रही है, real non real, real non real. यहां जीरो से वन के बीच में इनफाइनाइट पॉइंट्स ऐसे होंगे जहां ये वैल्यू रियल लेगा और इनफाइनाइट ही ऐसे होंगे जहां ये नॉन रियल लेगा।
रियल वाले पॉइंट तो होंगे, नॉन रियल वाले होंगे नहीं, कैसे ग्राफ बनाएंगे? जी हाँ, बहुत मजेदार चीज है। तो negative number to the power x, यदि x माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी सारी वैल्यू आप दे रहे हो तो भैया ग्राफ नहीं ना बनेगा, हो ही नहीं सकता, दे ही नहीं सकते x की सारी वैल्यू, क्योंकि बहुत सारी वैल्यूज होंगी, इनफाइनाइट वैल्यूज होंगी किसी भी छोटे से इंटरवल में भी, जिनके लिए ये नॉन रियल होगा, ग्राफ नहीं बनेगा। ठीक, तो अब हम क्या सीखे? अरे यार जब ग्राफ ही नहीं बनेगा, इसका तो ग्राफ बन रहा था बेचारे का, कितना सीधा सब, कितना प्यारा सा ग्राफ बना, ये भी एक्सपोनेंशियल नहीं है। जिसका ग्राफ नहीं बनेगा उसको मैं एक्सपोनेंशियल कैसे बोल दूंगा? नहीं ना बोल सकता ना। इसका मतलब क्या है मेरे लाल, यहां समझ जाना है कि भैया इस एक्सपोनेंशियल का जो बेस है ना, ये ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। तो यदि exponential function y equals to a power x की बात की जा रही है तो दो बहुत मजेदार कंक्लूजन हमारे पास आ गए हैं। ए वन नहीं होना चाहिए, बेस वन नहीं होना चाहिए, बेस पॉजिटिव नंबर होना चाहिए यदि मैं माइनस इंफिनिटी से प्लस इंफिनिटी एक्स की सारी वैल्यू देना चाहता हूं तो, इजंट इट? यस। और इन सारे ग्राफ को देखकर मुझे एक और चीज समझ में आती है, यार इनमें से कोई सा भी ग्राफ ले लो आप, चाहे टू पावर एक्स लो चाहे one by four power x लो, किसी भी ग्राफ में क्या एक्स एक्सिस के नीचे कोई पॉइंट मिल रहा है? नहीं मिल रहा। ग्राफ तो पूरा एक्स एक्सिस के ऊपर है। जी हाँ, पूरा एक्स एक्सिस के ऊपर है। इसका मतलब, इसका मतलब मेरे बच्चे एक बहुत मजेदार रिजल्ट यहां से फिर मिलता है कि ए पावर एक्स जो है वो हमेशा कैसा होगा, एक पॉजिटिव रियल नंबर होगा। कौन है जी ए पावर एक्स? यहां पे वाई। तो यदि y एक्सपोनेंशियल फंक्शन के इक्वल है, ए पावर x के इक्वल है, तो कभी नेगेटिव नहीं होगा, इवन if जीरो भी नहीं होगा। क्या कोई ग्राफ का ऐसा पॉइंट है जो एक्स एक्सिस पर है? नहीं, एक्स एक्सिस पे ही तो y जीरो होता है। तो ग्राफ पूरा का पूरा एक्स एक्सिस के ऊपर है, लग रहा है इंफिनिटी पे जाके कहीं आएगा, इंफिनिटी या माइनस इंफिनिटी जैसी चीज तो कोई होती नहीं, हम तो ये बात कर ही चुके। मतलब एक्सपोनेंशियल हमेशा एक पॉजिटिव नंबर होगा, एक्सपोनेंशियल का बेस हमेशा एक पॉजिटिव नंबर होगा, नॉट इक्वल्स टू वन होगा। Is that clear? Yes ji clear. हाँ, तो अब ये जो सारी जानकारी है, इस जानकारी को एक बार फिर हम देख लेते हैं, फिर इसको अलग से लिखेंगे। क्या एक्सपोनेंशियल फंक्शन में a जो है, बेस जो है वो पॉजिटिव होगा, नॉट इक्वल्स टू वन होगा। एक्सपोनेंशियल फंक्शन हमेशा हमें एक पॉजिटिव वैल्यू देगा, यानी वो जो y है वो हमेशा कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। फिर हम यहाँ पर ये भी बात कर चुके हैं, इस पूरे डिस्कशन में देखोगे आप तो एक बढ़िया मजेदार चीज दिख रही थी कि जब भी हमने बेस को टू लिया, थ्री लिया, फोर लिया, यानी बेस ग्रेटर देन वन लिया, यहां इस वाले केस में, बेस ग्रेटर देन वन लिया, बेस ग्रेटर देन वन लिया तो इस तरह से इंक्रीज करता हुआ ग्राफ बना। लेकिन जैसे ही हमने बेस को one by two, one by three, one by four लिया, यानी बेस हमने कैसे लिया मेरे बच्चे, लेस देन वन लिया, पॉजिटिव तो है लेकिन लेस देन वन है, तो बेस लेस देन वन, हाँ, वन होने में हमें देखा कि ग्राफ जो है वो ऐसे डिक्रीजिंग बन रहा है। नेगेटिव साइड में वैल्यू जो है वन से ज्यादा मिल रही है, पॉजिटिव साइड में वैल्यू वन से कम मिल रही है, ये देखा हमने। जी हाँ, अब एक और चीज जो हम यहाँ कंक्लूड कर चुके हैं क्या, कि जैसे जैसे ए ग्रेटर देन वन में आपने ए की वैल्यू बढ़ाई, ग्राफ इधर से वाई एक्सिस इधर से एक्स एक्सिस को अप्रोच करना शुरू कर दिया। जैसे ही हमने ए लेस देन वन पर यह गौर फरमाया, तो जैसे जैसे हमने ए की वैल्यू कम करी, वन बाय टू से वन बाय थ्री पे आए, वन बाय थ्री से वन बाय फोर पे आए, वैसे वैसे ग्राफ वाई एक्सिस को अप्रोच कर रहा है, इधर एक्स एक्सिस को अप्रोच कर रहा है, ये सारा ग्राफ। अब देखिए इन सब के बिहाफ पर ये सारा जो डिस्कशन हमने किया है इसके बिहाफ पर मैं एक्सपोनेंशियल का जो ग्राफ है उसे एक और तरीके से दोबारा बना देता हूं। जनरलाइज एक्सपोनेंशियल फंक्शन की बात कर रहे हैं। जनरलाइज एक्सपोनेंशियल फंक्शन की क्या बात कर रहे हैं कि ये ग्राफ जो बनेगा, ये वाला देखिएगा, मैं ऐसे बना देता हूं, ये वाला ग्राफ, ये वाला ग्राफ ए पावर एक्स का ग्राफ है, जबकि ए ग्रेटर देन वन है। Two power x, three power x, four power x, वो अलग बात है कि भाई टू पावर एक्स में ऐसा है तो थ्री पावर एक्स में ऐसा हो जाएगा, थ्री पावर फोर एक्स में, सॉरी फोर पावर एक्स में ऐसा हो जाएगा, वो अलग बात है, बट पैटर्न ऐसे इंक्रीजिंग रहेगा, रहेगा बिल्कुल रहेगा। फिर मेरे बच्चे यहां पर मैंने देखा कि यदि मैं इस वाले ग्राफ की बात करूं तो ये वाला ग्राफ भी हमने देख लिया। ये वाला ग्राफ कब बन रहा है ये भी हमने देखा कि भाई ये भी ए पावर एक्स का स्केच है, लेकिन ये कब है, जब ए की वैल्यू जीरो और वन के बीच में है। ठीक, यहां तक का सारा डिस्कशन समझ में आ गया। ए ग्रेटर देन वन के केस में increasing pattern, a less than one के केस में डिक्रीजिंग पैटर्न, ऐसा दोनों में एक पॉइंट कॉमन है, कौन सा, वही जीरो कॉमा वन। यहां तक की सारी चीजें क्लियर है। अब मेरे बच्चे यहां पे यदि मैं आपसे कहूं कि कुछ चीजें जो है वो यहां से निकाली जा सकती है, कुछ रिजल्ट हम यहां से निकाल सकते हैं, उसमें यदि मैं आपसे कहूं कि भाई ये जो है ए पावर माइनस एक्स, या सॉरी हम माइनस एक्स नहीं, हम एक काम करते हैं ए पावर माइनस इंफिनिटी, जबकि ए आपका ग्रेटर देन वन है। ए यदि ग्रेटर देन वन है तो एक्स की वैल्यू माइनस इंफिनिटी पर क्या होगा, आप देख रहे हैं कि भाई एक्स माइनस इंफिनिटी यानी यहां बिल्कुल पीछे ऐसे चलो, माइनस इंफिनिटी तो वहां कहीं होगा। तो जब ए पर पावर माइनस इंफिनिटी रेज कर रहे हो, जब ए ग्रेटर देन वन है यानी इस वाले ग्राफ की बात कर रहे हैं, तो हम क्या देख पा रहे हैं कि ए पावर माइनस इंफिनिटी किसको अप्रोच कर रहा है, जीरो। क्या जीरो हो जाएगा? भाई जो कोई माइनस इंफिनिटी जैसा नंबर नहीं होता है, तो जब a पावर माइनस इंफिनिटी होगा ही नहीं तो ये जीरो कैसे होगा? मुझे समझ में आ रहा है, हाँ ये बहुत आगे जाके कहीं y axis को टच कर रहा होगा, लेकिन कहां? इस पैटर्न से समझ में आ रहा है भैया चलते जाओ, टच तो नहीं करेगा। माइनस इंफिनिटी पर ये वैल्यू जीरो को अप्रोच कर रही होगी, जीरो यानी y value, y value zero यानी एक्स एक्सिस। तो आपको दिख रहा है यदि आप टू पावर माइनस इंफिनिटी की बात करोगे जीरो होगा, two power sorry five power minus infinity की बात करोगे जीरो होगा, थ्री पावर माइनस इंफिनिटी की बात करोगे जीरो होगा, ई पावर माइनस इंफिनिटी की बात करोगे तो ई तो टू पॉइंट सेवन वन है, वहां भी पावर माइनस इंफिनिटी जीरो होगा। यानी जब भी ए ग्रेटर देन वन है, पावर माइनस इंफिनिटी रखी तो वैल्यू जीरो को अप्रोच करेगी। और इतना ही नहीं मेरे बच्चे, यदि मैं कहूं कि पावर इंफिनिटी किसको अप्रोच करेगा तो आप कहेंगे इंफिनिटी को अप्रोच करेगा। यानी जब भी ए ग्रेटर देन वन है, यदि x की वैल्यू इंफिनिटी है तो y कितना होगा? इंफिनिटी ही तो होगा, होगा नहीं होगा? ये फील है। क्या होगा यदि a लेस देन वन में सारी बातें की जाए? जी हाँ बच्चे, यहां देखिए, यहां मुझे दिख रहा है कि a लेस देन वन वाला ग्राफ, ये रहा मेरे सामने a लेस देन वन वाला ग्राफ। इसमें जैसे जैसे आप आगे जाओगे ये x axis के नजदीक आता जाएगा। मैं कहूंगा कि x axis पर कहां टच करेगा, तो आप कहोगे इंफिनिटी पर। X axis पर टच करने का मतलब x axis का मतलब y जीरो, यानी a पावर x जीरो, यानी a पावर इंफिनिटी जो है वो जीरो हो जाएगा। तो जब भी बेस लेस देन वन है, पावर इंफिनिटी क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। वो तो ऑब्वियस सी बात भी है। यदि कोई कहे कि वन बाय टू का पावर इंफिनिटी, तो आप कहोगे ए एक ही तो बात है, two power infinity, increasing graph, infinity पे इंफिनिटी होगा, यानी नीचे इंफिनिटी आ गया, ऊपर वन आ गया, one upon infinity, finite upon infinity हमेशा क्या होता है? जीरो। तो जब भी बेस लेस देन वन है उस पर यदि आपने पावर इंफिनिटी रेज कर दी तो जीरो देगा। और मेरे लाल, ये बेस लेस देन वन वाला ग्राफ यदि मैं पूछूं कि x माइनस इंफिनिटी पर y की वैल्यू क्या दे रहा होगा, तो आप कहोगे ओ इंफिनिटी मिल रही होगी। माइनस इंफिनिटी में पॉइंट कहां है? वहां से आ रहा है ग्राफ, आ रहा नहीं आ रहा है ऐसे। तो इसका मतलब यहां समझ में आता है कि जब भी a लेस देन वन है, मैं एक और चीज कह सकता हूं कि a पावर माइनस इंफिनिटी जो है वो इंफिनिटी को अप्रोच कर रहा होगा, बहुत बड़ा नंबर होगा, होगा बिल्कुल होगा, होगा ना। तो ये सारा कंक्लूजन हमने किया। इसके अलावा एक और मजेदार चीज यहां पे आपको दिखाते हैं, बड़ी मजेदार चीज है, देखिएगा। अच्छा, मैं उस मजेदार चीज से पहले आपसे कुछ चीजें पूछता हूं कि if a power x one is equals to a power x two, देन आप बता सकते हैं क्या होगा? हालांकि ये हमने फाउंडेशन मैथ्स में, फंडामेंटल मैथ्स में हमने बहुत अच्छे से चीजें सीखी हैं, लेकिन अभी मैं मान लो आपसे कह रहा हूं कि भाई ए फिक्स है, क्योंकि याद करो a power x one is equals to a power x two को हमने फंडामेंटल मैथ्स के अंदर, हमारे फाउंडेशन मैथ्स के अंदर देखा था कि एक्स वन एक्स टू की एक एक्स वन और एक्स टू आपस में इक्वल हो जाए, ए वन हो जाए, ए माइनस वन हो और एक्स वन एक्स टू या तो दोनों इवन हो या दोनों ऑड हो। याद करो ये सब चीजें हमने क्लास में करी है, जी हाँ हमने करा है। और या फिर ए जीरो हो जाए और पावर जो है वो नेगेटिव ना हो, पॉजिटिव पावर हो, जी हाँ, तो ये सारी चीजें करी। लेकिन अभी जो मैं इस केस की बात कर रहा हूँ, एक्सपोनेंशियल वाले केस की, कि ए फिक्स है, ए पर आपके पास चॉइस नहीं है, ए को आप जीरो नहीं बना सकते, ए को वन नहीं बना सकते, ए को माइनस वन नहीं बना सकते, क्योंकि हम एक्सपोनेंशियल फंक्शन की बात कर रहे हैं। अब हम क्या बात कर चुके हैं कि ए जो है यानी बेस जो है वो पॉजिटिव नंबर है, नॉट इक्वल्स टू वन। तो ऐसे केस में तो आप सब जानते हैं एक्स वन और एक्स टू को ही बराबर होना पड़ेगा। मैं कहूं two power x is equals to two power three, तो आप कहेंगे एक्स इक्वल्स टू थ्री, यही कहेंगे ना, तो बिल्कुल ऐसे ही यहां पर। फिर इसी तरह से यदि मेरे बच्चे मैंने कहा कि भाई if a power x one is greater than a power x two, then आप क्या कहेंगे? A power x one a power x two से बड़ा है, बताओ क्या कहोगे आप? अब आप में से काफी लोग कह रहे हैं sir x one greater than x two, simple कि जब यहां x one equals to x two तो यहां x one greater than x two ना। अब समझिएगा, बड़ी मजेदार चीज। यहां से एक बहुत ही बढ़िया चीज आपको सिखा रहे हैं, वो आपको सीखनी है मेरे बच्चे। यहां पे मैंने क्या किया देखिएगा, इस वैल्यू को मैंने x2 ले लिया और इस x वैल्यू को मैंने x1 ले लिया। ध्यान दीजिएगा, मैंने दो x वैल्यू ली है, x2 और x1। अब यदि मैं इस वाले ग्राफ की बात करूं तो x वैल्यू x2 है तो y वैल्यू क्या होगी? Y वैल्यू होगी a पावर x2 होगा ना भाई। फंक्शन तो क्या है, ग्राफ तो क्या है भाई, ये तो actually y is equals to a power x का तो स्केच है। हाँ, तो यदि हम x की वैल्यू x2 लेंगे तो y की वैल्यू a पावर x2 हो जाएगी ना, बिल्कुल हो जाएगी। इसी तरह से बच्चे यदि x का वैल्यू x1 है तो ये y का वैल्यू होगा और ये y की वैल्यू कितनी होगी, a पावर x1। समझिएगा, मैं ग्राफ का वो पॉइंट देख रहा हूं जिसकी x वैल्यू x1 और x2 है, तो मुझे दिखा x equals to x one, तो ग्राफ में ये वाला पॉइंट है जिसका x वैल्यू x1 है, तो मैंने इसकी y वैल्यू पकड़ी तो y वैल्यू ये वाली हाइट होगी, होगी नहीं होगी। और मैंने देखा कि इस फंक्शन से तो यदि हम x को x1 ले रहे हैं तो y का वैल्यू a पावर x1 होगा ना, बिल्कुल होगा। और a को x, हमने x को x2 दिया तो y का वैल्यू a पावर x2 होगा। अब मुझे बताइए यहां पर कौन सी y वैल्यू बड़ी है? भाई जो ऊपर है वो y वैल्यू बड़ी है, सिंपल सी बात, जो ऊपर है वो y वैल्यू बड़ी है। तो मुझे क्या दिख रहा है? मुझे दिख रहा है कि यहां तो बहुत सिंपल सी बात है कि भैया a power x one is greater than a power x two, दिख रहा है ना? बिल्कुल दिख रहा है। अब बड़ी मजेदार चीज जो आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं वो क्या कि भाई मैं इस वाले ग्राफ पर देख रहा हूं, अभी तो मैंने इस ग्राफ के मजे लिए, अब मैं इस वाले ग्राफ की बात कर रहा हूं। इस वाले ग्राफ में देखिएगा ये पॉइंट, ये वो पॉइंट है जिसमें x वैल्यू x2 है, तो भैया ये y वैल्यू ओहो a पावर x2, क्योंकि ग्राफ तो यहां भी क्या है y is equals to a power x है और यहां भी y is equals to a power x है, है ना, बिल्कुल है। तो यहां जब मैं x की वैल्यू x2 देख रहा हूं तो ये वाला पॉइंट है, इसकी y value a power x2 ये आएगी, और x का वैल्यू x1 देखा तो लाला यहां पर ये जो आई ये y वैल्यू आई, x यदि x1 है तो y वैल्यू a पावर x1, हाँ देखो ना x x1 वाला ही है। तो अब आप देखोगे तो मुझे इस वाले केस में क्या समझ में आ रहा है, इस वाले केस में मुझे बड़ी मजेदार चीज दिख रही है, और वो क्या दिख रही है देखो आप, इस वाले केस में तो मुझे बड़ी मजेदार चीज जो नजर आ रही है वो नजर आ रही है कि भैया कौन सी y वैल्यू बड़ी, जो ऊपर है, कौन ऊपर है, a पावर x2, यानी यहां a power x2 greater than a power x1। देखिए आप, सिंपल सी बात है, ये वाला ग्राफ इंक्रीजिंग है, बड़े x का y बड़ा, x बढ़ने के साथ साथ y बढ़ रहा है, तो जिसका x बड़ा होगा उसका y भी बड़ा होगा। यहां दिख रहा है x1 बड़ा है, x2 छोटा है, तो a power x1 a power x2 से बड़ा होगा, जिसका x बड़ा उसका y बड़ा, इंक्रीजिंग फंक्शन। यहां यदि डिक्रीज कर रहा है, समझ में आ रहा है कि x की वैल्यू बढ़ने के साथ साथ y वैल्यू कम हो रही है ना, नीचे आ रहा है, हाँ, तो इसका मतलब यहां जो x बड़ा होगा उसका y छोटा होगा। देखो ना, बड़े x की हाइट कम है, छोटे x पर हाइट ज्यादा है, इसका मतलब क्लियर है कि जो x बड़ा उसका y छोटा। यहां कौन सा x बड़ा, x1, तो भैया इसका y इसके y से छोटा हो जाएगा। क्लियर? इसको एक बार फिर देखिएगा और जो मैंने यहां लिखा है इसका आंसर निकालने की कोशिश कीजिएगा। ग्राफ में मैंने इसके आंसर को बहुत अच्छे से रिप्रेजेंट कर दिया है। यही आज का होमवर्क है। अगली क्लास में मिलते हैं, इसी को देखेंगे, इसी के रिजल्ट से शुरू करेंगे और लॉग पर आएंगे। बहुत मजेदार है। तो देखिए हमने पूरी एक क्लास एक्सपोनेंशियल पे लगाई है क्योंकि ये लॉग का प्लेटफॉर्म है और ये रियलाइज करवाएंगे आपको अगली क्लास में। ऑल द बेस्ट, मिलते हैं अगली क्लास में एक बार फिर।